हाँ तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हमारा RCC वाल का ड्राइंग है, आप देख सकते हैं, ठीक है। अब इसको हम डिटेल में समझेंगे ये है क्या, ठीक है। ये पूरी ड्राइंग एक बार आप देख लीजिए, ये पूरी RCC वाल की ड्राइंग है, ठीक है। तो ठीक है, तो इस ड्राइंग को हम क्लियरली समझेंगे है क्या। तो चलिए एक एक करके समझते हैं। इस ड्राइंग को थोड़ा हम कर लेते हैं पहले सीधा। ये ड्राइंग अपनी हो गई है सीधी, ठीक है। अब देखिए इसमें सबसे पहले ये देख लीजिए फ्रंट एलिवेशन जो दिया हुआ है, इसको अगर हम थोड़ा बड़ा कर लें, ये देखिए फ्रंट एलिवेशन ये दिया हुआ है। इसमें जो ये टॉप का हिस्सा है इसको अगर हम दूसरे जगह आपको बताते हैं, ठीक है, इसको हम करते हैं कॉपी, ठीक है, या फिर यहीं पे इसको हम बताते हैं आपको इसमें क्या क्या है। आप ये देख सकते हैं ऊपर में ये जो लगा हुआ है ये आपका है कैप कॉस्ट इन सीतू, मतलब जब ये वाल लग जाएगा तो इसके ऊपर एक कोपिंग लगेगी, ठीक है, तो वही यहाँ पे दिया हुआ है। इसके बाद ये जो आप देख रहे हैं सर्कल में, ये सर्कल में ये जो है ये है आपका लिफ्टिंग हुक, ठीक है। इसका भी डिटेल अभी हम देखेंगे। ये लिफ्टिंग हुक है, ठीक है। और ये जो पैनल है ये precast wall है, ठीक है, ये precast wall है। एक ये है, दो ये है। एक बार में इतनी लंबी वाल नहीं बनेगी, इतनी चौड़ी चौड़ी वाल बनेगी बस, ठीक है। ये इसमें 5 पैनल लगा हुआ है, तब जाके 2 मीटर कंप्लीट हुआ है, ठीक है। अब हम चलिए इसका डिटेल में देखते हैं क्या है। इसमें कोई सेक्शन तो दिया नहीं है, बस ऐसे ही फ्रंट से आपको ऐसा दिखेगा, बस ये दिया हुआ है, ठीक है। अब इसके आगे का देखते हैं। इसके आगे क्या दिया हुआ है, एक ये ड्राइंग है, ठीक है। इसमें दिया है सेक्शन XX और यहाँ दिया है सेक्शन YY। अब ये XX इसने कहाँ से देखा वो हम देख लेते हैं।
वो देखिए ये प्लान दिया हुआ है, इस फ्रंट एलिवेशन का ये प्लान दिया हुआ है। ये एच सेक्शन में हमारा कॉलम खड़ा होगा दो साइड एच टाइप में, मतलब जो हमारी सरिया बनेगी वो बनेगी इस टाइप की। दिखाते हैं हम आपको। जब हमारी सरिया का काम हम कराएंगे तो वो जो सरिया बनेगी वो बनेगी इस तरह, ऐसे बनेगी, ठीक है। पहला इस तरह हिस्सा रहेगा और दूसरे का हिस्सा ये रहेगा, फिर इस तरह से ये बेंड होगी सरिया, उसके बाद इधर से बेंड होगी सरिया, ठीक, और फिर यहाँ से बेंड होगी, ठीक, फिर यहाँ से बेंड होगी, अगेन यहाँ से पूरा, ठीक। इस तरह से हमारी सरिया बनेगी, ठीक है। और जो हमारा पैनल लगेगा वो इस सेक्शन में लगेगा, इसमें ये दोनों वाल का जो पैनल है वो इसमें लगेगा। वही यहाँ पे ये प्लान शो किया हुआ है। यहाँ पे देखिए इसी के बीच में ये पूरा पैनल लगा हुआ है। अब ये YY और XX जो है वो फुटिंग का सेक्शन दिखाया हुआ है। और यहाँ पे देखिए प्रीकास्ट पैनल जो है 100 mm थिकनेस का है, मतलब इसकी जो मोटाई होगी इस वाल की वो 100 mm की होगी, ठीक है। जिसकी चौड़ाई जो है 2350 है, 2350 की चौड़ाई की है पैनल और 100 mm थिकनेस की है, ठीक है। ये तो आपको पता चल गई, वाल की लंबाई 2350, 100 mm थिकनेस प्रीकास्ट पैनल का है। और ये अब सेक्शन आपको दिखा देते हैं हम। ये आप देखिए सेक्शन XX है जिसमें 100 mm का बॉटम में PCC 1:3:6 का हुआ है। उसके बाद यहाँ पे CC section काटा है। अभी CC section भी देखेंगे होता क्या है। ये देखिए 900 का पूरा फुटिंग है, ग्राउंड 900 ऊपर ग्राउंड लेवल से टोटल ये जो डेप्थ गई है उससे ये वाली जो डेप्थ है वो है 250, जो ये वाई वाई सेक्शन में आपको दिख रहा है, मतलब 250 नीचे, इसके 250 नीचे से ये वो जो वाल है उठनी शुरू हो जाएगी, ठीक है। इस वाल का जो सेक्शन है वो AA है, उसे भी अभी देखेंगे। तो बस अभी XX और YY हम समझते हैं। XX में दे दिया PCC 100 mm thickness का रहेगा, 100 mm का रहेगा, 1:3:6 और 100-100 mm का दोनों साइड ऑफसेट निकलेगा। ये देखिए निकला हुआ है इस जगह से इधर, इस जगह से इधर, मतलब हमारा जो फाउंडेशन है उसकी चौड़ाई जो है वो दी हुई है कितना, 1 मीटर में से 200 माइनस कर दीजिए 800 mm, मतलब ये जो फाउंडेशन है वो 800 mm चौड़ी है और 900 हाइट की है, 900 लंबी है, ठीक है। अब इसके बाद आप CC और AA section को समझते हैं। अब CC AA section पे हम चलते हैं तो आप देख सकते हैं CC section ये दिया हुआ है, ठीक है। CC section में क्या दिया है, 1 मीटर बाई 1 मीटर का हमारा फाउंडेशन है पूरा, ठीक है, जिसमें 100-100 mm ऑफसेट निकला था जो हमने बताया ही था आपको PCC के लिए, ठीक है। ये 100-100 mm का ऑफसेट है। और इसमें देखिए ये वाली जो मेन सरिया है 10 डाया की है रिंग, 180 सेंटर टू सेंटर, ठीक है। और जो ये वर्टिकल बार है ये जो दिया हुआ है वो 10 डाया की ही है, 180 सेंटर टू सेंटर, मतलब दोनों चीज़ आपका 10 mm का ही है, ठीक है। ये सेक्शन CC में इसने बता दिया। अब हम सेक्शन BB देख लेते हैं जो इसने काटा इस कॉलम के लिए, वो यहाँ है, ठीक है। ये देखिए PCC हुआ, इसके बाद 800 का आपका ये राफ्ट उठा, राफ्ट उठने के बाद उसकी पूरी ग्राउंड लेवल से डेप्थ दे दिया 1150 और बाकी स्टिरप्स जो है सब सेम है, शो कर दिया है, ठीक है। अब इसका हमको देखना है इस कॉलम का सेक्शन क्या है। ये कॉलम का क्या दिया हुआ था यहाँ पे, सेक्शन AA, आपको देख सकते हैं ये AA दिया है। अब AA वाले सेक्शन में हम चलेंगे। अब हमको देखना है AA section और देखा जाए है कहाँ पे। DD तो दिख गया, AA नहीं दिख रहा है हमें। सेक्शन AA ये है, आप देखिए सेक्शन AA यहाँ पे दिया हुआ है। ये देखिए ये स्टिरप्स कुछ ऐसे you type का रहेगा, ये मतलब सिंगल लेग्ड वन लेग्ड एक स्टिरप्स रहेगा जो कि 8 mm 200 सेंटर टू सेंटर रहेगा। और जो मेन सरिया रहेगी वो 20 mm रहेगी, 20 mm, मतलब ये 3 सरिया 20 mm, ये 3 सरिया 20 mm, ठीक है। और 12 mm डाया का 2 नंबर्स यहाँ पे ये रहेगा हुक, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए दिया हुआ है 12 mm 2 नंबर्स, ये हुक रहेगा, ठीक है। और ये वाला जो रहेगा 20 mm का रहेगा। और ये जो स्टीरप्स बंधी हुई है ये भी रहेगी आपकी 12 mm की, ठीक है। 8 mm लिंक रहेगा 200 सेंटर टू सेंटर, यहाँ पे लिंक भी बंधा रहेगा, ठीक है। तो ये स्टील का डिटेल आपने आपका दिया हुआ है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, अगर आपको नहीं समझ में आया तो क्लियरली हम आपको इसको कॉपी करके आपको बताते हैं। इस सेक्शन को हम करते हैं कॉपी और इसके बाद हम इसे बताते हैं आपको अच्छे से, ठीक है। ये देखिए ये सेक्शन है। अब इसमें क्या दिया हुआ है, 20 डाया ये वाली सरिया, या मतलब सेंटर की सरिया। जब सेंटर में आप सरिया प्रोवाइड करोगे ये वाली, तो ये वाली और ये सेंटर वाली, ये दोनों सरिया जो है आपकी वो रहेगी 20 डाया, ठीक है। ये 20 डाया की दूसरी आपने डाल दी। उसके बाद ये कॉर्नर पे एक जो स्टील प्रोवाइड कर रहे हैं आप, इस कॉर्नर पे एक स्टील, ठीक है, और एक इस कॉर्नर पे प्रोवाइड कर रहे हैं स्टील। तो ये जो दो आप स्टील प्रोवाइड किए हैं, ये आपकी जो रहेगी वो रहेगी 12 डाया की, मतलब एक साथ दो सरिया लगेगी 12 की, ठीक है। एक साथ 12 डाया की दो सरिया लगनी है यहाँ पे आपकी। इसके बाद क्या दिया हुआ है, 12 डाया के ये भी, मतलब इस कॉर्नर पे भी जो दो सरिया आप डाल रहे हैं, इस कॉर्नर पे और इस कॉर्नर पे, ये भी जो सरिया है वो भी रहेगी 12 डाया की 2 नंबर, ठीक है। ये भी रहेगी 12 डाया की 2 नंबर, ठीक है। और जब ये हो जाएगा तो इसमें लिंक लगेगा। ये जो लिंक है आपका, ऐसे जो ये लिंक लग रहा है वो लगेगा 8 डाया का, ठीक है। ये 8 डाया का लगेगा 200 सेंटर टू सेंटर, देखिए दिया हुआ है। और इसके बाद ये जो लिंक लगेगा इसमें ये जो लिंक लगेगा इस वाले में, इस वाले हुक में, ये भी रहेगा 8 डाया का, और ये जो लिंक लगेगा ये भी रहेगा 8 डाया का। तो वही सब डिटेल इसमें दिया हुआ है। और देखिए और क्या है, और इसमें टोटल 320 बाई 320 का ये कॉलम है, ठीक है। इसमें से 100 mm इस साइड से 100 mm कास्ट होगा, ठीक है। मतलब यहाँ से लेके इस हेड का डिस्टेंस 100 mm दिया है और यहाँ से यहाँ तक का 100 mm दिया है, मतलब 120 mm का टोटल स्पेस दे रहा है। और जिसमें से प्रीकास्ट का थिकनेस जो हमें पता है वो कितना 100 mm, यानी 20 mm इसमें ग्राउटिंग करने के लिए गैप छोड़ रहा है दोनों साइड, ठीक है। तो यहाँ तक समझ में आ गया इतनी ड्राइंग। अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे क्या है, सेक्शन ए हो गया, सेक्शन CC हो गया और सेक्शन BB हमने समझ लिया। अब हम समझते हैं सेक्शन ये सेक्शन QQ के बारे में। अब सेक्शन QQ क्या है, सेक्शन QQ यहाँ पे शो किया हुआ है, देखिए ये सेक्शन QQ जो दिया हुआ है वो है ये, इसमें दिखाया हुआ है स्पेशल लगेगा, ठीक है, और 450, मतलब यहाँ से ये हमें पता चला जो precast wall है वो 450 mm चौड़ी है, 2350 mm लंबी है और 100 mm थिकनेस हमको ऊपर पता चल गया था, ठीक है। और इसमें यहाँ पे 4 नंबर 8 डाया का स्टीरप्स प्रोवाइड कर रहा है इस सीधे सीधे, उसी का सेक्शन यहाँ पे इसने दे दिया है, ठीक है। अब चलिए PP section को देख लेते हैं। PP है क्या, हाँ इसको थोड़ा छोटा करते हैं, उसके बाद हम चलते हैं PP section को देखते हैं। PP section, ये सेक्शन PP यहीं ऊपर ही दे दिया है, ठीक है। इसमें सेम वही थिकनेस शो कर दिया है, स्टीरप का शो कर दिया, सेम स्टीरप्स यही रहेगी। उसके बाद ये लिफ्टिंग हुक का डिटेल है जो कि आप देख सकते हैं, 100 mm ऊपर निकला रहेगा वाल से, और बाकी इसमें 8 डाया का 200 सेंटर टू सेंटर जो है स्टीरप्स प्रोवाइड करनी है, ठीक है। ये देखिए दिया हुआ है, इसको थोड़ा हम बड़ा करके आपको दिखाते हैं। ये देखिए लिफ्टिंग हुक में 8 डाया 200 सेंटर सेंटर लिंक ऐसे ऐसे प्रोवाइड करना है, और 100 mm ये ऊपर निकला रहेगा जिसपे ये 20 डाया का हुक रहेगा, इसी में हुक लगा के वाल उठेगा, ठीक है। ये सब समझ में आ गया आपको, लगभग सारे ड्राइंग आपको समझ में आ गई। अब ये एक चीज़ और देख लीजिए, जो भी वाल लगेगा वो स्लोप में रहेगा, ग्राउंड लेवल यहाँ पे स्लोप है। यहाँ पे देखिए 900 से शुरुआत हुआ, यहाँ पे जाके 125 mm डाउन हो गया, ठीक है। फिर आगे चला तो इस वाले लेवल से 125 250 mm ये है, तो 125 mm यहाँ पे डाउन हो गया। फिर इस जगह से ये दोनों लेवल सेम है, ठीक है। यहाँ से 125 डाउन हुआ, उसके बाद फिर से 125 डाउन हुआ और फिर 125 mm डाउन हो गया इस लेवल से। तो मतलब 125-25 mm का स्लोप में इस तरह से वाल दिखनी है, ठीक है। अब इसके बाद एक चीज़ और समझना है, अगर कॉर्नर पे कॉलम आ गया तो कैसे रहेगा। देखिए अब जैसे कि दीवार जा रही है सीधी, ठीक है, और यहाँ पे मुड़ रही है, तो उस केस में ये जो एच I था, ये जो आई था वो एच बन जाएगा, ठीक है, एच बन जाएगा और वाल जो है इसमें लगेगी, इसमें फिक्स होके आगे बढ़ती जाएगी, और उसका ये डिटेल दिया हुआ है सरिया का, ठीक है। तो I think सारा कुछ हमने आपको बता दिया, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।